हेलो एंड वेलकम डियर स्टुडेंट स्टुडेंट कोशन नमबर न तक हो गए थे कोशन नमबर 11 जो बचते हैं वह आप लोग देख सकते हैं सिमिलर वे से कुछ परेशानी वाली बात नहीं है कोशन नमबर 11 में थोड़ा सा चेंज है क्या है देखिए क्या बोल रहा है शो दार झाल से सट भी इकोल टू बीके वेक्टर वीके अभी ये कैसा सेट है उसके अंदर यह वेक्टर दे रखे हैं थी डायमेंशन के इस आ बेसीदाफेंटर स्पेस वी थरी सी कह रहा है हमें यह शोग करना कि यह जो set B लिया हुआ कि यह vector space है V3C का और hence find the coordinates of 3 plus 4 iota, 6 iota, 3 plus 7 iota और इनके coordinates भी find करने हैं इन V3C के अंदर जो relative to किसके हैं B के, B के relative है student ठीक हैं तो यह coordinate भी find करने हैं तो सबसे पहले हमें जो first चीज़ प्रूफ करनी है वो प्रूफ करते हैं क्या प्रूफ करना student कि यह जो B vector दे रखा है B set of vector जो दे रखा है यह basis है के नहीं तो सबसे पहले यह बताएंगे फिर उसके बाद हम coordinates find करेंगे complex number complex vector जो दे रखेंगे ठीक है तो देखिए इसमें दो part हैं दो part मतलब first part में linear independent बताना है दूसरे part में coordinates बताने है किसी भी given जो given vector दे रखेंगे तो सबसे पहले हमें linear independent बताने के लिए हमें पता है कि इसका dimension कितना है v3 c का dimension 3 है तो हम लिख लेंगे as we know या as dimension of v3 our c कितना है 3 इसका dimension कितना है मतलब 3 therefore any three linear independent vector of this will form its basis के कोई भी अगर इसका dimension 3 है तो कोई भी तीन vector इसके वो basis कब होंगे अगर क्या हो अगर वो set तुमारा क्या हो basis हो जो given set दे रखा है अगर वो set तुमारा basis होगा तब हम बोलेंगे कि यो कोई भी तीन vector है वो linear independent होंगे मतलब उन पूरे का set suppose मतलब अगर अगर dimension इसका 3 है तो फिर हम कोई भी किसी भी तीन परकार के वेक्टर ले ले लेते हैं तीन परकार के वेक्टर ले लेते हैं और उनका set और उन तीन परकार के वेक्टर को हम basis तबग हैंगे अगर उन वेक्टर का set क्या होगा तुमारा linear independent set होगा अगर उन वेक्टर का set linear independent होगा तो हम बता देंगे कि वेक्टर है तुमारा basis है कि स्थीक्ट के तो अब हमें चेक करना क्या है वी इस लीनेर डीपेंडेट तो लीबीयर डीपेंडेट है तो लीनेर इंडेपेंडेट सेत है तो हम बता सकते हैं कि B काई of a sorry certa to लीनेर इंडेपेंडेट बताने के लिए क्या करते हैं अब क्या करोंगे कोई स्केलर लेक्ट करें गये वर नबह दिशन स्केलर को हम लिनर कंबिनेशन करेंगे इन के साथ भी के वेक्टर के साथ तो फिर उन्हें चेक करेंगे बही कैसे करते हैं आपको पता है ना जब जिनने combination बनाएंगे वहाँ से equation बनेंगी और उन equation को आप किसी भी method से solve करोगे आपके पास a1 की value निकलेगी a2 की value निकलेगी a3 की value निकलेगी अगर इन तीनों की value equal to 0 आ जाए तो तब हम बोलेंगे कि यह जो given vector b है theta of vector b है यह तुम्हारा क्या है basis है किसका वी त्रियावर c का स्कते हैं लेकिन इसका जो second part कहता है hence find the coordinates of this के इस यह जो complex vectors दे रखें इनके coordinates बताओ जो relative to b हैं तो यह part समझने का है तो इसको देखे कैसे सामझे प्रियर देखे डाओ तो यह शीकली चुझरत सबहा देकिन उनका किसे से रखेड़रो में को, जेखे वन इसका लिए अधि जो सब्से Oke क्ट कान का है है डाओ का रह पाला है किसका द देख बांका ट क्डंका मेरा है टू जो गिवन वेक्टर क्या है 3 प्लस 4 आयोटा 6 आयोटा 3 प्लस 7 आयोटा इकवल टू मान लियते हैं यह क्यों निकालने के लिए मैंने मान लिया कि यह वेक्टर किसके बराबर है किस मतलब जो बी के वेक्टर हैं उनके linear combination के बराबर कहने का मतलब जन्रेट कर रहा है उस बी का जो B के वेक्टर हैं वो पूरे के पूरे element इसको जंट्रेट कर रहे हैं यह जो given set of vector है आप ऐसी भी समझ सकते हैं तो it means select कर लिया मैंने यह चीज किसके बराबर है A of 100 A scalar है ठीक है प्लस B scalar ले लो उसके coordinate है 110 प्लस C coordinate ले लेंगे 111 जो B के given vector दे रखे हैं तो जब आपम इनको this implies 3 प्लस 4 iota जब इसको as it is रखो इसी equal के नीचे equal यहां से देखे जब A को अंदर multiply करेंगे बी को अंदर multiply करेंगे सी का अंदर multiply करेंगे और फिर उन सब को add करेंगे तो आपके पास यह आ जाएगा A plus B plus C फिर B plus C फिर क्या जाएगा C यह तो left side यह है right side वो तो comparing and comparing the given vectors we get A plus B plus C equal to this B plus C equal to this and C equal to this तो C की value निकल जाएगी तो जो ही C की value निकलेगी आप लोग A की B value निकल सकते हो B की value भी C की value भी तो आप ऐसे लिखोगे के on comparing we get मैं compare करता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा student A plus B plus C की value आ जाएगी 3 plus 4 आयोटा इसको मान लेगे student equation first दूसरी मिली आपके पास B plus C तो उसके corresponding क्या मिलेगा 6 आयोटा इसको मान लेगे equation second तीसरा आपको pair मिला C which is equal to क्या है 3 plus 7 आयोटा अब यह C की value put कर दो इसमें B की value निकल जाएगी तो जब C की value second में put करोगे तो B equal to कितना आ जाएगा यह plus का 3 आगे जाएगा minus का 3 plus का 7 आगे गा minus का 7 आयोटा plus 6 आयोटा 6 में से 7 minus आयोटा तो B की value आगी minus 3 minus आयोटा माइनस 3 minus आयोटा यह B की value निकल जाएगी अब B की value substitute कर दो B और A की B और C दोनों की value substitute करो first में तो आपके पास A की value निकल जाएगी तो hence आपको coordinates निकालने थे तो आप लिख सकते हो के hence दस दस A equal to कितरा आ गया 3 minus 2 आयोटा आ गया B की value आगी minus 3 minus आयोटा C की value आगी 3 plus 7 आयोटा A B C निकल गए तो therefore हमने coordinates बताने थे किसके इस चिसके 3 plus 4 आयोटा 6 आयोटा 3 plus 7 आयोटा तो उसके coordinates आपके पास क्या मिल गए आप लिख सकते हो ऐसे बीच में यह 10 therefore coordinates of our B है ना उसने कहा कि coordinates इसके बताने है relative to B जो B के relative है तो B के relative ही करके हमने find किया B के relation में ही हमने इसको find किया तो हम इसको कैसे लिखेंगे therefore ऐसे closed interval में यह वाली value और बीच में script letter B लिख लेंगे क्यों कि इसका मतलब है कि यह जो set of vector है वो B के relative है और B के relative पर value क्या दे रहा है equal to एक value दी 3-2 iota फिर उसके बत क्या दे रहा है minus 3 minus iota फिर 3 plus 7 iota यह value दे रहा है hence this is the coordinate given vector B ठीक है student I hope आपको समझ आया होगा कि किस तरीके से हम लोग evaluate करते है इसको तो similarly question number जो next है student तुमारा question number 12 तो 12 को भी इसी तरीके से करना है show that the set B equal दे रखा है is the basis of C or if and only if alpha delta is not equal to beta gamma अगर यह condition होगी तो तब आपको prove करना है तो firstly हम यह show करेंगे given set B दे रखा है तो firstly हम show करेंगे B तुमारा linear independent है तो linear independent के लिए आपको पता है क्या स्केर लेंगे फिर उनका linear combination बनाएंगे वहां से उनकी value निकारेंगे अगर वह इन दीने independent होगा तो आप फिर secondly proof यह करेंगे के linear span of B जो है वो पूरा C आवर आ रहे हैं तो linear span भी प्रूफ करना आता आपको तो आप लोग खुद इस question को as it is कर सकते हैं ठीक है ना तो उसके बाद जो question number next है ने तुमारा matrices वाला तो एक में next question 13 है तो 13 question जो तुमारा है book हाँ 13 question कहता है let V be the vector space of all two by two matrices आवर आउर शो दे रखा है B के अंदर vector दे रखें और matrices फार्म के दे रखें तो हमें यह शो करना यह फार्मा बेसिज है वी आवर आर का तो इसको भी हमें बताएंगे सबसे पहले इसको linear independent sorry basis बताने के लिए हमें यह प्रूफ करेंगे यह जो देल्टा और इनको इन मैट्रिक्स के साथ क्या कर देंगे linear combination बना देंगे इनका linear combination बनाने के बाद अगर तीनों की value 0 मिल जाती है चारों की value 0 मिलती है क्योंके matrices 4 है ना तो हम scalar भी चार लेंगे ठीक है तो अगर चारों की value 0 मिलती है तो हम बोलेंगे set B क्या है तुमारा linear independent अब अगर linear independent है तो इसी B के लिए linear span भी निकाल सकते हैं अगर वो linear span पूरे का पूरा VR को generate करता है तो तब हम बोलेंगे यह तुमारा क्या है B basis है तो आपको generate linear span निकालना आता है तो वह भी आप लोग खुद as it is कर सकते हो जैसे हमने पीछे भी एक matrix वारा कोशन की है था स् तो उसके बाद question number 14, 15, 16 student यह आप लोग as usual आप लोग खुद करेंगे try यह आपको homework है exercise है assignment है आपको यह आप लोग खुद try करें तो next आता है dimension of sub space के बारे में तो वो इंशालला हम कल के lecture में next शिरू करेंगे ठीक है तो यहाँ पर यह exercise finish होती है तो okay student इतना sufficient है आज के लिए तो I hope आपको मैंने जो समझाया वो इतना समझ आया होगा किस तरीके से हम लोग अबैट करते हैं student ठीक है ना तो student जो question है next कैना हमें इसका exercise का question number जो 14 और 15 है वो तो बिल्कुल easy है वो आप इसी तरीके से कर सकते हैं उनका linear combination बना के the field क्यों प्रेशन नंबर का फिल्ड ले रखाया है और सेट आफ रियल नंबर है जो infinite dimensional vector space वाला है sufficient as well